हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम CA Foundation RTP May 22 का क्वेश्चन नंबर 10 सॉल्व करने वाले हैं। ये है क्वेश्चन ऑन सेल और रिटर्न। बच्चों, सेल और रिटर्न काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और कंपैरेटिवली इजी भी चैप्टर है। 5 मार्क के लिए हर बार एक क्वेश्चन कम से कम आया है। So don't ignore this chapter and learn it thoroughly. Let us understand question number 10. S Limited sells goods on sale or return basis. Customer having the choice of returning the goods within 15 days. तो जैसे कि हम अमेज़न से अगर कुछ मंगाते हैं तो 7 दिन के अंदर हम रिटर्न कर सकते हैं, अगर पसंद नहीं आया तो। 8th दिन को अमेज़न वाले मान लेंगे कि ये सेल हो गया है। वैसे ही यहाँ पे 15 दिन का टाइम दिया जा रहा है। ड्यूरिंग अप्रैल इतने कस्टमर्स को ये डेट्स को ये अमाउंट का हमने गुड्स भेजा है। Within the stipulated time G and I, ये जी भाई साहब और ये आई भाई साहब, इन्होंने गुड्स रिटर्न कर दिए। While H, J and K inform that they have accepted the goods. तो H, J और K इन्होंने गुड्स एक्सेप्ट कर लिया है, whereas G और I जिसको सर्कल किया उन्होंने गुड्स रिटर्न कर दिए। Prepare following account in the books of S, goods on sale और return, sold and return day book and goods on sale और रिटर्न टोटल अकाउंट। तो हमें दो चीजें पूछी गई है। एक पूछा है डे बुक, डे बुक यानी कि जर्नल यानी कि रजिस्टर, और दूसरा है लेजर अकाउंट। तो मैंने इधर फॉर्मेट बना के रखा है बेटा, और इधर ऊपर देखो क्या लिखा है, memorandum book of account. Memorandum, memorandum का मतलब होता है रफ बुक है ये, ये फेयर नहीं है। तो जैसे कि क्लासेस में जब मैं पढ़ाता हूँ तो कुछ बच्चे हैं जो रफ में लिख रहे होते हैं, उनको पूछेंगे ये क्या कर रहे हो, तो बोलते हैं सर don't worry, ये रफ में लिखा है, घर जाके फेयर बुक में अच्छे से लिखूंगा। तो वैसे ही ये कंपनी ने, क्योंकि ये बहुत बार फ्रीक्वेंटली गुड्स भेज रही है सेल और रिटर्न पे, तो उन्होंने ये मेमोरेंडम बुक्स मेंटेन किया है। तो ये मेन बुक्स का हिस्सा नहीं है। अगर कुछ गुड्स एक्सेप्ट हो जाते हैं तो उसे इसमें से निकाल के मेन बुक्स में लिखेंगे। अगर कुछ गुड्स रिटर्न आ जाते हैं तो फिर उसको मेन बुक में हम नहीं लिखेंगे। ठीक है, तो आइए इधर ये फॉर्मेट है। ये जो पहला सेक्शन है वो गुड्स जो भेजे हैं उसके लिए है। सेकंड सेक्शन है वो गुड्स रिटर्न आ गए। थर्ड सेक्शन है जो गुड्स अप्रूव हो गए। तो जैसे मैं क्या कह रहा था, यहाँ पे जो हम लिखेंगे ये सेक्शन में वो हम मेन बुक में भी लिखेंगे। और ये बैलेंस का मतलब ऐसे गुड्स जो अभी तक कस्टमर के पास हैं और उसका जो 15 दिन का टाइम पीरियड है वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, वो गुड्स हम बैलेंस में लिखेंगे। ठीक है, चलिए तो अभी हम पहले सेल का एंट्री कर लेते हैं। ये अलग-अलग डेज को एंट्री हुआ है तो मैं पहले डेट लिख लेता हूं, फिर मैं कस्टमर के नाम लिख दूंगा, जी एच आई जे के और L, messrs G H I J K L. अब मैं अमाउंट लिख रहा हूं बीस हजार, thirty six thousand, fifty thousand, sixteen thousand, forty two thousand और सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, अभी जी और आई उन्होंने गुड्स स्टिपुलेटेड टाइम में यानी कि 15 दिन के अंदर अंदर रिटर्न कर दिया। डेट एग्जैक्टली नहीं बताया है तो हम अज्यूम कर रहे हैं कि अप्रैल 17 को उसने गुड्स रिटर्न कर दिए, तो अब उसका कुछ बैलेंस बचा नहीं है। एच 36,000, एच ने गुड्स एक्सेप्ट कर लिया है, तो इसका डेट होगा आपका 4 में 15 दिन ऐड करूंगा तो 19, और ये आ जाएगा आपका अप्रूव्ड में 36,000 और फिर बैलेंस में 0। फिर आई, आई ने भी गुड्स रिटर्न कर दिए हैं 16 और 15 दिन अगर मैं ऐड करता हूं तो वो मई 1 चला जाता है बेटा। मई 1 को 50,000 के गुड्स उन्होंने रिटर्न कर दिए हैं और बैलेंस कुछ भी नहीं। अभी 20 अप्रैल जे ने गुड्स एक्सेप्ट कर लिए हैं तो 20 से 10 दिन और फिर और 5 दिन यानी मई की 5 तारीख को जे ने गुड्स एक्सेप्ट कर लिए तो 16,000 यहाँ पे लिख दिया और बैलेंस में 0। उसके बाद 24 अप्रैल, 24 से 6 और फिर 9 दिन यानी मई की 9 तारीख को 42,000 के गुड्स एक्सेप्ट हो गए हैं और बैलेंस कुछ भी नहीं बचा है। और ये जो बैलेंस है 28 अप्रैल का, आ, वो अभी तक बैलेंस है 60,000, तो मैं उसे बैलेंस के कॉलम में लिख रहा हूँ। एक बार और रिवाइज कराता हूँ। मेमोरेंडम मतलब रफ बुक, ये जो है वो सेल्स रजिस्टर है, पर ये स्पेशली रूल्ड रजिस्टर है। तीन सेक्शन है, पहले सेक्शन में गुड्स जो भेजे हैं वो, सेकंड सेक्शन में गुड्स जो वापस आ गए, थर्ड सेक्शन में गुड्स जो कस्टमर ने रख लिए, और चौथा सेक्शन में जहां तक, जहां अभी तक बैलेंस रहेगा क्योंकि वो जो 15 दिन का टाइम है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। ठीक है, तो ये टोटल कर लिया हमने। ये 224 क्या रिप्रेजेंट करता है? ये महीने में इतना माल हमने कस्टमर को भेजा है। ये 70,000 रिप्रेजेंट करता है इतना गुड्स वापस आ गया। ये 94 रिप्रेजेंट करता है इतना गुड्स एक्सेप्ट हो गया, और ये 60,000 बैलेंस है। अब मैं अज्यूम कर रहा हूं कि ये जो हम लेजर अकाउंट बना रहे हैं वो हम दस मई के आसपास बना रहे हैं, क्योंकि देखो 28 अप्रैल को ये गुड्स भेजे थे। यहाँ पे कब कौन से दिन को बनाना है वो डेट उन्होंने नहीं बोला है। ये जर्नल है, जर्नल है ना, माइंड यू आई रिपीट, ये जर्नल है। ये जर्नल का फॉर्मेट हमारा जैसा फॉर्मेट नहीं है। जर्नल का मतलब होता है डे बुक, तो ये जर्नल है, हाँ ऊपर वाला, ठीक है, डोंट कंफ्यूज योरसेल्फ। अब हमें जर्नल से लेजर में पोस्टिंग करना है, तो जैसे कि मैं बता रहा था उन्होंने बताया नहीं है कौन से दिन को ये आप बना रहे हो, तो हम अज्यूम कर रहे हैं टेंथ मई के आसपास बना रहे हैं, क्योंकि ये लास्ट वाले का पंद्रह दिन अभी तक हुआ नहीं है। अगर हम थर्टी फर्स्ट मई को बनाते हैं तो ये सिक्सटी थाउजेंड बैलेंस नहीं दिखा सकते हैं, क्योंकि फिर तो या वो रिटर्न हो जाना चाहिए या अप्रूव हो जाना चाहिए, है ना। तो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि ये दस मई को हम बना रहे हैं, है ना, ओके। तो ये एक नोट भी एंड में हम लिख देंगे। अभी जर्नल से लेजर में जब एंट्री होता है तो वो पीरियोडिकली होता है। कभी होता है? पीरियोडिकल ये एंट्री होता है। हर एक एंट्री का पोस्टिंग यहाँ पे नहीं होता है बेटा। तो RTP में जो सोल्यूशन दिया उसमें थोड़ा सा गड़बड़ है, ओके। तो ये टू लैख ट्वेंटी फोर का एंट्री मैं again as I told you मैं मई टेंथ को कर रहा हूं, और इधर लिखा जाता है बाय सन्ड्रीज, और ये अमाउंट आएगा टू लैख ट्वेंटी फोर। सर आपने क्रेडिट में क्यों लिखा, मैं बता रहा हूं, रुकिए। तो क्रेडिट सेल का एंट्री क्या होता है? डेटर टू सेल्स होता है। तो ये सेल्स अकाउंट है, सिर्फ ये और रिटर्न हमने ऐड कर दिया है, और सेल्स में पूरे पीरियड का टोटल लिखा जाता है। तो ये पूरे पीरियड का टोटल जो है टू लैख ट्वेंटी फोर वो हमने इधर लिखा। आपको लिखना है तो इधर अप्रैल थर्टी भी लिख सकते हो, ठीक है, मैं भी लिख लेता हूं। अप्रैल थर्टी का ये एंट्री पोस्ट किया कि पूरे महीने का सन्ड्रीज कितना है। अब ये रिटर्न हो गया है सेवेंटी थाउजेंड का माल, और ये रिटर्न की जो डेट्स हैं वो मई फर्स्ट में भी जा रही है, तो मई टेन जैसे मैंने पहले बताया, इधर वापस मैं सन्ड्रीज लिखूंगा और ब्रैकेट में मैं लिख दूंगा रिटर्न। तो कितने का माल वापस आया बेटा? सेवेंटी थाउजेंड का माल वापस आ गया, टू ट्वेंटी फोर का। इसका एंट्री, अच्छा एक बात बताना भूल गया, ये टू ट्वेंटी फोर का जो एंट्री है वो डेटर टू सेल्स मैंने बताया था, तो सेल्स में सिर्फ टोटल पोस्ट होगा, इंडिविजुअली सारे कस्टमर का डेटर अकाउंट बनेगा, तो डेबिट इफेक्ट जो है वो इंडिविजुअली होगा। तो हमें मंथ एंड में हमें पता चलेगा कि कौन से कस्टमर से कितने रुपए के गुड्स लेने बाकी हैं, ठीक है। अब जिन्होंने वापस कर दिए तो वो एंट्री रिवर्स हो जाएगा सेल्स रिटर्न का, तो सेल्स डेबिट हो जाता है और कस्टमर क्रेडिट हो जाता है। तो ये सेवेंटी थाउजेंड में ये जो जी भाई साहब हैं और आई भाई साहब हैं वो क्रेडिट हो जाएंगे, तो उनका, उनको गुड्स दिए थे वापस आ गए, जीरो हो गया, तो और यहाँ पे सेल और रिटर्न में डेबिट हो जाएगा। सिमिलरली मई टेंथ को हम एंट्री करेंगे वापस से टू सन्ड्रीज एंट्री होगा, पर ये एंट्री होगा सेल्स का। तो हमारे कितने गुड्स अप्रूव हो गए? 94,000 के गुड्स हमारे अप्रूव हो गए। जैसे कि एकदम स्टार्टिंग में बताया था कि ये जो अप्रूव्ड है ये रफ बुक में लिखा है। अब गुड्स अप्रूव हो गए हैं तो फिर सेल का एंट्री भी तो करना पड़ेगा। तो ये रफ बुक से हमने निकाल दिया और ये 94,000 का एंट्री हम मेन बुक में भी करेंगे, मेन सेल्स बुक में, ठीक है, डेटर टू सेल्स। अब हम बैलेंस निकाल रहे हैं और इसको हम लिखेंगे टू बैलेंस कैरी डाउन, और ये बैलेंस बच जाएगा आपका 60,000। देखो आप टोटल करके देखो बेटा, डेबिट का टोटल 224 आता है और क्रेडिट का भी टोटल 2,24,000 आता है। और ये डेट जैसे मैंने आपको बताया कि ये मई 10 अज्यूम किया जाएगा, है ना। टेक्स्ट बुक में आ, आंसर में मई 31 लिखा है, पर वो गलत है क्योंकि 31 मई तक ये जो लास्ट वाला सेल है वो बैलेंस नहीं रह सकता, या तो वो रिटर्न होना चाहिए या अप्रूव होना चाहिए। आई होप आपको ये सोल्यूशन समझ में आया है। अगर कुछ डाउट है तो बेशक आप कमेंट में लिखिए, I will be happy to solve it. Thank you so much, bye bye, take care.